गुद मॉर्णिंग केट्स, हाउ आई यू, होप यू आर फाइन एड ओम, आज मैं आपको स्वर के बारे में बताऊँगी, स्वर जिन वर्णों के उचारन के लिए अन्ध्वनियों का सहरा नहीं लेना पड़ता, उन्हें हम स्वर कहते हैं, जैसे अ अनार, अ अनार, आ, आम, इक इमली, इक, उल्लू, उल्लू, उ उन, रे रेशे, री, रेशे, ए, एडी, आ, आनक, आ, आनक, ओ, ओखली, ओ, ओखली, ओ, ओर्रत, ओ, ओर्रत, अंग, अंगूर, अंग, अह, खाली, अह, खाली, आज आप मेरे साथ हिंदी स्वर्ण माला बाल गीत दोहराएंगे, आओ धूंडे हम आसे अनार, फिर तोड़ेंगे आसे आम, फिर तोड़ेंगे आसे आम, चलो चखले फिर इसे इमली, और फिर देखे इसे इ, और फिर देखे इसे इ, हमने उसे उनलो देखा, और फिर उ के उन से लपेटा, और उसे उ के उन से लपेटा, री से रिशी से लिया है ग्यान, रिसे रिशी से लिया है ग्यान एसे एडिस छुआ जहान ऐसे एडिस छुआ जहान ऐसे एनक से पढ़ते नाम ओसे ओम की शक्ती महान ऐसे ओम की शक्ती महान ऐसे अवरत का करो सम्मान ऐसे अवरत का करो सम्मान इसमें ही बढ़ती अपनी शान अमसे खाया हमने अंगूर अहा से खाली सीखा जरूर ऐसे हमने स्वर्गीत है सीखा ये है कितना बढ़िया तरीका आप आप लोगों को ये कविता बहुत पसंद आई आप ममा के साथ रोज इस कविता को रिपीट करेंगे और मुझे एक छोटी से वीडियो बना कर भेजेगे ओके बाई